Time's over.
ये जो टाइमर है ये कुछ इस तरह से बना है। फिर से मैं एक बार इसे प्ले करता हूँ।
Time's over.
तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस तरह का टाइमर बनाना सिखाऊंगा और ये बनाना दोस्तों काफ़ी आसान है। बहुत ही आसानी से दोस्तों आप इस तरह का टाइमर बना सकते हैं। कैसे बनाना है, कैसे क्या करना है, सभी चीज़ें दोस्तों मैं आपको डिटेल में सिखाऊंगा। तो दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं तो दोस्तों इस वीडियो पर लास्ट तक बने रहिए, देखते रहिए और सीखते रहिए। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, मेरा नाम है राजीव और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल Creator Classroom। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों इस तरह से सबसे पहले आपको अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में एम एस PowerPoint ओपन कर लेना है, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, लेआउट में जाना है और यहाँ से दोस्तों आपको ब्लैंक लेआउट सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। देन दोस्तों आपको क्या करना है, इसका बैकग्राउंड कलर चेंज कर देना है। इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों फॉर्मेट बैकग्राउंड में जाएंगे और देन दोस्तों यहाँ पे कलर ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ से कलर चेंज कर लेंगे, ठीक है। तो इसमें दोस्तों मैं कुछ इस तरह से डार्क कलर फिल कर दूंगा, ठीक है। इतना होने के बाद अब हमें क्या करना है, इस स्लाइड को इस तरह से स्लाइड को हाइड कर देना है। और देन दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से स्लाइड जितना जूम हो सकता है, ठीक है, ये स्लाइड जितना जूम हो सकता है इस तरह से स्लाइड को जूम कर लेंगे, ठीक है, फुल जूम कर लेंगे, जितना हो सकता है उतना जूम यहाँ से कर लेंगे, ओके। इतना होने के बाद अब आपको यहाँ क्या करना है, अपना टाइमर बनाना शुरू करना है। तो ये कैसे बनाएंगे आइए जानते हैं। तो दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ देखिए होम टैब में रहते हुए यहाँ पे शेप का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ दोस्तों ड्रॉप डाउन पे क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ से सर्कल शेप सेलेक्ट करेंगे और देन दोस्तों हमें क्या करना है, कंट्रोल और शिफ्ट, ठीक है, कीबोर्ड के ऊपर कंट्रोल और शिफ्ट को प्रेस करके रखना है। पहले यहाँ मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ से मैं सर्कल शेप सेलेक्ट करूँगा। उसके बाद दोस्तों कंट्रोल और शिफ्ट प्रेस करूँगा और देन दोस्तों यहाँ पे मैं एक छोटा सा सर्कल इस तरह से ड्रॉ कर लूँगा, ठीक है, बिल्कुल छोटा सा ही आपको सर्कल ड्रॉ करना है, ओके। आ, यह तो दोस्तों ये सही से दिख नहीं रहा है तो हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा यहाँ पे बड़ा सर्कल इस तरह से ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है, इतना ही बड़ा काफ़ी है। उसके बाद दोस्तों अलाइन में जाएंगे, ठीक है, और यहाँ से अलाइन सेंटर, अलाइन मिडिल कर लेते हैं, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों हमें क्या करना है, सर्कल शेप बना लेना है। सर्कल शेप बन जाने के बाद अब हम लोग क्या करेंगे, इसे सेलेक्ट करेंगे। देन दोस्तों शेप फॉर्मेट में जाएंगे और देन दोस्तों यहाँ पे शेप फिल मिलेगा, शेप फिल में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों इसमें जो भी कलर फिल करना चाहें वो कलर दोस्तों आप इसमें फिल कर सकते हैं। और देन दोस्तों अब हमें क्या करना है, शेप आउटलाइन में जाना है और यहाँ से दोस्तों आपको इसमें जो भी आउटलाइन लगाना है, जिस भी कलर का लगाना है वो कलर आप दोस्तों सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ से दोस्तों मैं रेड कलर सेलेक्ट कर लेता हूँ, तो ये कुछ इस तरह से हो जाएगा, ठीक है। इतना करने के बाद अब आपको क्या करना है, इस सर्कल को सेलेक्ट करना है, शेप फॉर्मेट में जाएंगे, देन दोस्तों शेप आउटलाइन में जाएंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे वीद, ठीक है, यहाँ पे दोस्तों आपको वीद का ऑप्शन मिलेगा, आपको वीद में जाना है। देन दोस्तों यहाँ पे मोर लाइंस का ऑप्शन मिलेगा, आपको मोर लाइन में चले जाना है। तो इस तरह से दोस्तों यहाँ आपके सामने जो है कुछ इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। देन दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से इसकी वीद को बढ़ा देना है। तो यहाँ पे दोस्तों मैं इसकी वीद को पंद्रह रख लेता हूँ और उसके बाद मैं एंटर कर दूंगा। ये बहुत ज़्यादा हो गया है, थोड़ा सा मैं इसे कम कर लेता हूँ, मैं आठ रख लेता हूँ, ठीक है। ये भी ज़्यादा हो रहा है, फाइव रख के देखते हैं, हाँ ये इनफ है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक कंपाउंड टाइप आपको ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। यहाँ आपको कंपाउंड टाइप दिख रहा है, आपको यहाँ आना है और यहाँ पे दोस्तों क्लिक करना है और यहाँ पे दोस्तों आपको जैसा डिजाइन चाहिए वो डिजाइन दोस्तों आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि दोस्तों मैं ये वाला डिजाइन सेलेक्ट करता हूँ, और नीचे रखना है और मोटी लाइनें ऊपर रखना है, हाँ ये, ठीक है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आपको ये चीज़ें कर लेनी है और इतना करते ही दोस्तों आपको ये डिजाइन मिल जाएगा। ओके, देन दोस्तों अब हमें क्या करना है, इसे क्लोज कर देना है। देन दोस्तों से फिल में जाएंगे और यहाँ पे ये जो ड्रॉप डाउन आपको दिख रहा है यहाँ क्लिक करना है, ग्रेडियंट में जाएंगे और यहाँ से आप चाहें तो इसमें कुछ और ग्रेडियंट कलर फिल कर सकते हैं, ठीक है। तो जो आपको पसंद हो वो आप कर सकते हैं। यहाँ पे मैं हल्का जो है स्काई ब्लू रखता हूँ और यहाँ मैं क्लिक करता हूँ, ग्रेडियंट में जाता हूँ और कुछ इस तरह का ग्रेडियंट कलर इसमें फिल कर दूंगा, ठीक है। इतना होने के बाद अब हमें क्या करना है, वापस से होम टैब में रहते हुए यहाँ पे दोस्तों ये जो शेप ऑप्शन है यहाँ पे ड्रॉप डाउन पे क्लिक करना है। देन दोस्तों यहाँ पे देखिए बहुत सारे जो है आपको स्टार मिलेंगे, ठीक है। तो इसमें दोस्तों आपको ट्वेल्व स्टार सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे ट्वेल्व स्टार आपको दिख जाएगा, यहाँ से आपको ट्वेल्व स्टार शेप सेलेक्ट करना है। देन दोस्तों आपको क्या करना है, कंट्रोल और शिफ्ट को प्रेस करना है और उसके बाद दोस्तों इस तरह से ट्वेल्व स्टार ड्रॉ कर लेना है, ठीक है।
और उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, ठीक है, ये जो आपको येलो डॉट दिख रहा है इसे पकड़ के दोस्तों आपको क्या करना है, नीचे सरका देना है कुछ इस तरह से, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आपको ये शेप मिल जाएगा। देन दोस्तों आपको क्या करना है, तो यहाँ पे दोस्तों मैं शेप आउटलाइन में जाऊँगा और इसमें दोस्तों व्हाइट कलर फिल कर दूंगा, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आपको ये दो शेप पहले रेडी कर लेना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है और देन दोस्तों आपको शेप फॉर्मेट में जाना है और उसके बाद दोस्तों आपको इसका साइज देख लेना है कि ये जो हमारा शेप है इसका साइज क्या है, ठीक है। तो दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं कि इसका साइज है 1.86, ठीक है, 1.86। तो दोस्तों मैं इसे कर लेता हूँ पूरे पूरे 2, ठीक है, इसे मैं 2 कर लेता हूँ और यहाँ पे क्लिक करके दोस्तों मैं इसे भी 2 कर देता हूँ, ठीक है, यानी कि 2 सेंटीमीटर, यानी कि 2 सेंटीमीटर इसकी लंबाई और चौड़ाई रख लेंगे, ठीक है। और सेम इसी तरह से दोस्तों हमें क्या करना है, इस शेप को सेलेक्ट करना है, शेप फॉर्मेट में जाना है और यहाँ से दोस्तों इसकी चौड़ाई और लंबाई 2 सेंटीमीटर 2 सेंटीमीटर कर देना है और एंटर कर देना है। तो इस तरह से दोस्तों ये दो शेप हमें बिल्कुल बराबर बराबर मिल जाएंगे, ठीक है। इतना हो जाएगा। इतना होने के बाद अब आपको क्या करना है, इन दोनों शेप को एक साथ सेलेक्ट करना है। उसके बाद शेप फॉर्मेट में रहते हुए अलाइन में जाना है, यहाँ से सेंटर कर देंगे, अलाइन में जाएंगे, यहाँ से मिडिल कर देंगे, ओके। तो इस तरह से हो जाएगा। देन दोस्तों अब हम लोग क्या करते हैं, इस शेप को सेलेक्ट करते हैं, ये जो व्हाइट वाला शेप है इसे सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट प्रेस करेंगे और कॉर्नर से पकड़ के दोस्तों इसकी साइज को थोड़ा और छोटा कर लेंगे, ठीक है। ये कुछ इस तरह से आ जाएगा। और देन दोस्तों अब हम लोग क्या करेंगे, इसमें जो है टाइमिंग लिखेंगे, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से text tool sorry text box select करेंगे, ठीक है। यहाँ से टेक्स्ट बॉक्स सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे दोस्तों टेक्स्ट बॉक्स ड्रॉ करेंगे और इसमें दोस्तों लिख देते हैं 12, ठीक है। 12 हम लोग लिख देते हैं, कुछ इस तरह से ये हो जाएगा। ये थोड़ा बड़ा हो रहा है तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से इसकी फॉन्ट साइज थोड़ा सा कम कर लेंगे कुछ इस तरह से, ठीक है। तो इसका फॉन्ट साइज दोस्तों 10 रख लेते हैं और उसके बाद दोस्तों यहाँ से फॉन्ट कलर वाइट रख लेते हैं और उसके बाद दोस्तों इसमें आपको जो भी फॉन्ट अप्लाई करना हो वो आप अप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पे दोस्तों मैं T W T W San M T font apply कर दूंगा और देन दोस्तों मैं क्या करूँगा, इस बॉक्स को बिल्कुल छोटा बना लूँगा, ठीक है। पहले तो मैं इसे मिडिल में रखूँगा। चलिए तो दोस्तों इस तरह से हम लोग यहाँ पे 12 लिख लेंगे और यहाँ पे दोस्तों हम लोग इसे रख देंगे, ठीक है। जैसे घड़ी में होता है इस तरह से दोस्तों इसे हम लोग रख लेंगे, ठीक है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, कंट्रोल डी से इसका डुप्लीकेट बनाना है और उसके बाद दोस्तों अब हम लोग क्या करेंगे, इसे पकड़ेंगे और इसे दोस्तों यहाँ पे रख देंगे, ठीक है। फिर कंट्रोल डी प्रेस करेंगे तो ये इस तरह से हमें मिल जाएगा और यहाँ पे दोस्तों इसे रख देना है, ठीक है। फिर कंट्रोल डी से इसका डुप्लीकेट बनाएंगे और इसे दोस्तों यहाँ रख देंगे कुछ इस तरह से। फिर कंट्रोल डी से इसका डुप्लीकेट बनाएंगे और इसे दोस्तों यहाँ हमें रख देना है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आपको जो है सभी लाइन के ऊपर ये टाइमिंग रख देना है। और देन दोस्तों आपको क्या करना है, जैसे यहाँ पे 12 बजा है और 12 के बाद यहाँ पे हमें बजाना है 0 1, ठीक है। यहाँ पे कर देंगे 0 2, यहाँ कर देना है 0 3 और यहाँ कर देना है 0 4। तो इस तरह से दोस्तों आपको जो है ये टाइमिंग यहाँ पे बना लेना है, सेट कर लेना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मैं कर लेता हूँ, फिर दोस्तों आगे की चीज़ें मैं आपको बताऊँगा। तो दोस्तों इस तरह से आपको ये सारी चीज़ें लिख लेना है और ये सारी चीज़ें लिखने के बाद अब आपको क्या करना है, ये जो हमारा शेप है वाइट वाला, ये जो लाइनें लाइनें बनी हुई है इसे हम लोग सेलेक्ट करेंगे और देन दोस्तों अब हम लोग क्या करेंगे, इसे डिलीट कर देंगे क्योंकि दोस्तों इसका काम हो गया है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आपको ये सारी चीज़ें कर लेनी है। तो इतना दोस्तों आपको समझ में आ गया। इतना होने के बाद अब हमें क्या करना है, घड़ी की सुइयां बनानी है, ठीक है। तो घड़ी की सुइयां बनाने के लिए अब हम लोग क्या करेंगे, ठीक है, यहाँ से ट्रायंगल शेप सेलेक्ट करेंगे और देन दोस्तों यहाँ पे एक ट्रायंगल शेप ड्रॉ कर लेंगे कुछ इस तरह से पतली सी, ठीक है। और ये ट्रायंगल शेप बिल्कुल जो है इसके बीचों बीच ड्रॉ होनी चाहिए, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे व्यू टैब पे क्लिक करते हैं और यहाँ से गाइडलाइन इनेबल कर लेते हैं। और देन दोस्तों पहले तो इसे सेलेक्ट करेंगे, से फॉर्मेट में जाएंगे, से फिल में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों पहले तो इसमें कलर फिल करवा देते हैं, शेप आउटलाइन नो आउटलाइन कर देंगे। और देन दोस्तों अब हमें क्या करना है, यहाँ पे इसे रखना है अच्छे से, ठीक है। और देखना है कि हाँ बिल्कुल जो है ये बराबर साइज में आया है या नहीं। नहीं आया है तो आप यहाँ से कॉर्नर से पकड़ के इसकी साइज को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आपको इसकी सुइयाँ बना लेनी है, ठीक है। पहले इसे यहाँ रखते हैं। इतना होने के बाद अब हम लोग क्या करेंगे, इसे सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल डी से इसका डुप्लीकेट बनाएंगे। देन दोस्तों से फॉर्मेट में जाते हुए उसके बाद दोस्तों से फॉर्मेट में जाएंगे और यहाँ पे दोस्तों रोटेशन वाले ऑप्शन में जा करके यहाँ से कर देंगे फ्लिप वर्टिकल, ठीक है। ये एक ऊपर से और एक नीचे से ये हो जाएगा। और देन दोस्तों अब हमें क्या करना है, इन दोनों को एक साथ बिल्कुल सटा देना है, कुछ इस तरह से हो जाएगा।
ठीक है, बिल्कुल अच्छे से इसे रख लेना है बराबर में। और देन दोस्तों इन दोनों को एक साथ सेलेक्ट करना है, सिर्फ फॉर्मेट में जाएंगे, अलाइन में जाएंगे, यहाँ से सेंटर कर देंगे। और इतना होने के बाद अब हमें क्या करना है, कंट्रोल जी से इसका ग्रुप बना देंगे। कंट्रोल जी से इसका ग्रुप बना देंगे। देन दोस्तों एक जो नीचे वाली सुइयां हैं इस पर डबल क्लिक करके इसे सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, सिर्फ नीचे वाली सुई को सेलेक्ट करेंगे, से फॉर्मेट में जाएंगे, से फिल में जाएंगे और यहाँ से कर देंगे नो फिल, यानी कि ये यहाँ है बट इसका कलर हमने हटा दिया तो दोस्तों ये दिखना बंद हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों ये सुइयाँ हमारा बन गया है, ठीक है। अब दोस्तों अब हम लोग क्या करेंगे, सेलेक्ट करेंगे और इसमें दोस्तों एक एनिमेशन लगाएंगे, ठीक है। तो इसे पहले सेलेक्ट करते हैं और उसके बाद दोस्तों इसमें एनिमेशन लगाते हैं। एनिमेशन लगाने के लिए एनिमेशन टैब के ऊपर क्लिक करेंगे। देन दोस्तों यहाँ पे एनिमेशन पेन ओपन कर लेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ से हम लोग ऐड एनिमेशन पे क्लिक करके इसमें दोस्तों एक एनिमेशन लगाएंगे जिसका नाम है स्पिन, ठीक है। स्पिन एनिमेशन इस तरह से लगा देंगे तो ये इस तरह से घूरने लग जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों ये घूरने लग जाएगा। फिर दोस्तों इसे सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे ये एनिमेशन भी सेलेक्ट हो जाएगा, या तो आप यहाँ क्लिक करके इसे सेलेक्ट कर सकते हैं। और देन दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने ये डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। देन दोस्तों आपको टाइमिंग में आना है, ठीक है। उसके बाद आपको टाइमिंग में आना है। टाइमिंग में आने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ से स्टार्ट विथ प्रीवियस कर लेना है, ठीक है। ये चीज़ें दोस्तों आप यहाँ से भी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों इसका डिले जीरो ही रहने देंगे। उसके बाद दोस्तों इसका ड्यूरेशन देना है, यानी कि आपको जो है टाइमर कितने सेकेंड का बनाना है, पाँच सेकेंड, दस सेकेंड, कितने सेकेंड का बनाना है वो यहाँ पे दोस्तों आपको टाइप कर देना है। यहाँ क्लिक करेंगे, जैसे कि मुझे दस सेकेंड का बनाना है तो मैं यहाँ पे दस लिख दूंगा, ठीक है। और देन दोस्तों ये दस सेकेंड में कितनी बार रिपीट होनी चाहिए, तो दोस्तों यहाँ पे मैं कर देता हूँ, ये दस सेकेंड में एक बार ही रिपीट होनी चाहिए, ठीक है। चलिए एक ही बार होनी चाहिए तो यहाँ पे मैं नन रखूँगा और देन दोस्तों मैं यहाँ से कर दूंगा ओके। तो दोस्तों ये दस सेकेंड में जो है एक चक्कर लगाएगा, ठीक है। तो एक सुइया हमारी बन गई है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, इसे सेलेक्ट करना है और कंट्रोल डी से इसका एक और डुप्लीकेट बना लेना है कुछ इस तरह से। और उसके बाद दोस्तों अब हमें क्या करना है, इसका कलर चेंज कर देना है। पहले तो इसका साइज थोड़ा सा छोटा करेंगे, ठीक है, सेलेक्ट करेंगे और शिफ्ट को प्रेस करके इसकी साइज को इस तरह से छोटा कर लेंगे, ठीक है। तो इससे ये थोड़ा सा छोटा बन जाएगा। इतना होने के बाद अब हम लोग क्या करेंगे, ये जो सुई है जो सेकंड वाला हमने बनाई है छोटी वाली सुई, इस पर डबल क्लिक करके इसे सेलेक्ट करेंगे, सेव फॉर्मेट में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों इसका कलर हम लोग चेंज कर देंगे। तो यहाँ पे दोस्तों मैं इसका कलर रख लेता हूँ हल्का सा ग्रीन, ठीक है? अब ये जो सुई है ये कितनी बार घूमनी चाहिए? तो दोस्तों ये जो छोटी सुई है ये एक बार घूमनी चाहिए और ये जो बड़ी सुई है ये दो बार घूमनी चाहिए। या आप दस बार में इसे दस बार घुमा सकते हैं, मतलब दस सेकेंड में इसे दस बार घुमा सकते हैं, जितना मर्जी हो उतना घुमा सकते हैं। अगर आपको इसे एक ही चक्कर लगाना है, ठीक है, तो फिर इसका जो एनिमेशन है यहाँ पे टाइमिंग में जा कर के रिपीट वाला नन ही रहने देंगे। अगर आपको इसे 10 सेकंड में 10 चक्कर लगवाने हैं तो अब हम लोग क्या करेंगे, इसका जो एनिमेशन यहाँ लगा हुआ है इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, इन दोनों को एक साथ सेलेक्ट करेंगे, सिर्फ फॉर्मेट में जाएंगे, अलाइन में जा कर के यहाँ से सेंटर, अलाइन में जा कर के यहाँ से कर देंगे मिडिल, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारा सुई बन जाएगा। देन दोस्तों अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से वापस से दोस्तों यहाँ पे एक सर्कल शेप सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे दोस्तों छोटा सा सर्कल इस तरह से ड्रॉ कर लेंगे और यहाँ पे से फिल में जाएंगे और इसमें दोस्तों आप जो भी कलर देना चाहें, जैसा भी कलर देना चाहें वो कलर आप इसमें लगा देंगे। और देन दोस्तों शेप आउटलाइन में जा करके आपको क्या करना है, नो आउटलाइन कर देना है, शेप इफेक्ट में जाना है और उसके बाद दोस्तों आपको शैडो में जाना है या प्रीसेट में जाना है और इसमें दोस्तों आपको जैसा भी शैडो या इफेक्ट लगाना है आप इस तरह से लगा सकते हैं। और देन दोस्तों अब हम लोग क्या करेंगे, इसे यहाँ पे सुई के लास्ट में कुछ इस तरह से रख देंगे, ठीक है। तो मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है, इन सभी को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेव फॉर्मेट में जाऊँगा, अलाइन में जाऊँगा, यहाँ से दोस्तों सेंटर अलाइन में जाऊँगा और यहाँ से कर दूँगा मिडिल। तो इस तरह से दोस्तों ये हमारा सुई बन जाएगा। और इतना होने के बाद अब हमें क्या करना है, इन सभी को एक साथ सेलेक्ट करना है और देन दोस्तों यहाँ जो है हमें बिल्कुल बीचों बीच इसे रख देना है कुछ इस तरह से, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों ये हमारा टाइमर बन चुका है। चलिए दोस्तों यहाँ से हम लोग प्ले करते हैं। ये देखिए दोस्तों ये हमारा जो है टाइमर बन चुका है, ठीक है। ठीक है, इस तरह से हमने बना दिया है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, थोड़ा सा एनिमेशन चेक कर लेना है, जैसे कि ये पहला वाला जो एनिमेशन है, ठीक है, इसमें विथ प्रीवियस और दूसरे वाले में भी विथ प्रीवियस रख लेना है, ठीक है। अगर आपको इसमें साउंड लगाना है तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पे ये जो ऊपर वाला एनिमेशन है इस पर आप डबल क्लिक करेंगे। देन दोस्तों यहाँ पे ये इफेक्ट ऑप्शन वाला डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। देन दोस्तों यहाँ से साउंड में जाएंगे, साउंड में जाने के बाद दोस्तों यहाँ आपको क्लिक करना है। देन दोस्तों आपको नीचे आ जाना है, नीचे यहाँ पे आपको अदर साउंड ऑप्शन मिलेगा, अदर साउंड में जाएंगे और उसके बाद दोस्तों आपको इसमें देखिए ये हमने टाइमर 10 सेकंड का बनाया है, तो दोस्तों 10 सेकंड की टिक टिक आवाज़ वाली आपको इसमें साउंड अप्लाई कर देना है। हाँ तो दोस्तों यहाँ पे टाइमर 10 सेकंड का साउंड है हमारे पास, मैं इसे सेलेक्ट करूँगा, ओके कर दूंगा और अप्लाई कर दूंगा। तो इस तरह से दोस्तों ये हमारा टाइमर बन चुका है। चलिए दोस्तों अब हम लोग क्या करते हैं, स्लाइड शो में जाते हैं और यहाँ से इसे प्ले करके देखते हैं।
देखिए दोनों सुइयां एक साथ ही घूम रही है, लेकिन हम ऐसा नहीं चाहते। हम क्या चाहते हैं, एनिमेशन में जाते हैं, एनिमेशन पेन ओपन करते हैं और दोस्तों ये हमारा जो ऊपर वाली सुइयां हैं इसे मैं सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है। तो इसका एनिमेशन नीचे है, इस पर मैं डबल क्लिक करता हूँ, टाइमिंग में जाता हूँ और यहाँ पे रिपीट में इसका क्या है, नन है, मतलब ये एक ही चक्कर लगाएगा, ठीक है। दस सेकंड इसमें भी डिले रहेगा, बट ये एक ही चक्कर लगाएगा। लेकिन ऊपर वाला जो ये हमारा एनिमेशन है इस पर मैं डबल क्लिक करता हूँ, टाइमिंग में जाता हूँ और यहाँ पे रिपीट में हमने 10 सेकंड में 10 चक्कर इसे लगाने के लिए बोला है। इसमें दोस्तों समय दे देता हूँ मैं एक सेकेंड, ठीक है। एक सेकेंड में एक चक्कर और ये 10 चक्कर लगाएगा तो 10 सेकेंड हो जाएगा। ये देखिए अब हो गया, ठीक है। देखिए मैं आपको फिर से समझा देता हूँ कि यहाँ पे गलती क्या हुआ था। यहाँ पे दोस्तों ये जो छोटी सुई है, ठीक है, ये जो हमारा छोटी सुई है ग्रीन वाली, इसे मैंने सेलेक्ट करा, इसका एनिमेशन नीचे है। मैं चाहता हूँ कि ये जो है 10 सेकंड में एक चक्कर लगाए, तो मैं क्या करूँगा, छोटी सुई में जो एनिमेशन हमने लगाया है इस पर डबल क्लिक करके टाइमिंग में जाएंगे, यहाँ पे 10 सेकंड इसमें टाइमिंग दे देंगे और यहाँ पे रिपीट नन, मतलब ये रिपीट नहीं करना चाहिए, बस एक चक्कर कंप्लीट करके ये रुक जाना चाहिए। कौन सा, छोटी वाली सुई, ठीक है। ओके कर दिया। अब दोस्तों हमारा जो बड़ी सुई है, जो रेड वाली सुई है, मैं चाहता हूं कि वो जो है एक सेकंड में एक चक्कर लगाए और 10 सेकंड में 10 चक्कर लगाए। तो उसके लिए दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, बड़ी सुई में जो हमने एनिमेशन लगाया है, ठीक है, बड़ी सुई का जो एनिमेशन है इसे हम लोग सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, इस पर डबल क्लिक करेंगे और देन दोस्तों टाइमिंग में जाएंगे और यहाँ पे हम दोस्तों यहाँ पे टाइम देंगे कि एक सेकंड में ये एक चक्कर लगाए, तो यहाँ पे वन सेकंड कर दूंगा। और ये कितनी बार रिपीट होनी चाहिए, तो ये दस बार जो है घूमना चाहिए। तो एक सेकंड में एक चक्कर और दस सेकंड में दस चक्कर, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों ये आपका जो है टाइमर बन जाएगा, ठीक है। तो बहुत ही आसान है, अगर आपने एक बार इसका कॉन्सेप्ट समझ लिया तो दोस्तों ये बनाना काफ़ी आसान हो जाएगा। चलिए दोस्तों इसे एक बार प्ले करके देखते हैं। यहाँ पे मैं स्लाइड शो में जाता हूँ और फ्रॉम बिगिनिंग से इसे प्ले करता हूँ। तो इस तरह से दोस्तों ये हमारा बन चुका है। इतना होने के बाद अब आपको एक काम और करना है, वो क्या करना है, होम टैब में जाएंगे। होम टैब में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे सेलेक्ट में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों सिलेक्शन पेन ओपन कर लेंगे, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे वन लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पे वन लिखा हुआ है तो इसका यहाँ पे text box यहाँ है, ठीक है। तो यहाँ पे जितना भी text box वाला चीज़ें हैं इसे यहाँ से हाइड कर देंगे, ठीक है। सभी नंबर को पहले हाइड कर देते हैं एक रह गया, हाँ ठीक है। इस तरह से सभी टेक्स्ट को हाइड कर देंगे और देन दोस्तों इन सभी को एक साथ सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद से फॉर्मेट में जाएंगे, अलाइन में जाएंगे, यहाँ से सेंटर कर लेंगे और अलाइन में जा कर के यहाँ से प्रॉपर मिडिल कर लेंगे, तब जा कर के दोस्तों ये जो है देखने में अच्छा लगेगा, ठीक है। और देन दोस्तों अब हमें क्या करना है, सभी टेक्स्ट को यहाँ से अनहाइड कर देना है। एक एक करके नहीं करना चाहते हैं तो शो ऑल क्लिक कर दीजिए, तो ये सभी एक साथ शो हो जाएंगे। अब जैसे कि मुझे इन सभी टेक्स्ट बॉक्स को ग्रुप करना है तो मैं क्या करूँगा, फिर से मैं आपको बता देता हूँ, होम टैब में रहते हुए सेलेक्ट में जाएंगे और यहाँ से सिलेक्शन पेन ओपन करेंगे। अब यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पता चल जाएगा कि ये जो है यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है, यानी कि ये सारे टेक्स्ट जो है यहाँ पे है। तो मैं पहले किसी एक टेक्स्ट पे क्लिक करके सेलेक्ट कर लेता हूँ। अगर ऐसे नहीं होता है तो मैं कंट्रोल को प्रेस करके पहला, दूसरा टेक्स्ट, तीसरा टेक्स्ट, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, ग्यारहवां, बारहवां, सभी टेक्स्ट को कंट्रोल प्रेस करके इस तरह से क्लिक करके एक साथ सेलेक्ट कर लेंगे और कंट्रोल जी से इसका ग्रुप बना लेंगे, ठीक है। तो ये अब आपका जो है ग्रुप बन चुका है। अब आपको क्या करना है, इन सभी को एक साथ सेलेक्ट करना है, से फॉर्मेट में जाएंगे, अलाइन में जाकर के सेंटर और मिडिल, ठीक है। तो प्रॉपर तरीके से अलाइन करना ज़रूरी है, तब जाकर के दोस्तों ये सही से दिखेगा, सही से ये बनेगा, ठीक है। और अगर फ्यूचर में कभी बड़ा करने की ज़रूरत पड़ता है, जैसे कि टाइमर अगर आपको बड़ा चाहिए तो आपको क्या करना है, इन सभी को एक साथ सेलेक्ट करना है और कंट्रोल और शिफ्ट को प्रेस करना है और कॉर्नर से पकड़ के इसकी साइज को इस तरह से बड़ा कर सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों यहाँ से फॉन्ट साइज इसका बड़ा कर देंगे, ठीक है। अगर बड़ा करने की ज़रूरत पड़ता है तब, लेकिन जब आप इसको बना रहे हैं तो उस समय जितना छोटा बन सके उतना छोटा से छोटा बनाने की कोशिश करें, क्योंकि दोस्तों इसे हम बढ़ा सकते हैं लेकिन छोटा साइज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों ये हमारा बन चुका है। चलिए अब इसे एक बार और देख लेते हैं, ठीक है। तो ये सही है, इसे हम कहीं जो है वीडियो में कॉर्नर में लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा हो गया। लेकिन अब ये क्या हो रहा है कि ये जो है डायरेक्ट स्लाइड पे शो हो रहा है, लेकिन हम क्या चाहते हैं कि ये मेरी मर्जी से स्लाइड के ऊपर आए और ये अपना काम कर दे और उसके बाद ये मेरी मर्जी से ये चला भी जाए, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, इन सभी को एक साथ सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ से एनिमेशन में जाएंगे और देन दोस्तों एनिमेशन पेन ओपन कर लेंगे। इसमें दोस्तों ये दो एनिमेशन है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे दोस्तों मैं ऐड एनिमेशन में जाऊँगा, मोर एंट्रेंस इफेक्ट में जाना है और देन दोस्तों अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से इसमें पिक इन एनिमेशन इस तरह से लगा देंगे, ताकि इसे जहाँ लगाएंगे ये लगेगा कि वहाँ से ये बाहर निकला है, ठीक है। ये आप लगा सकते हैं, या तो दोस्तों आप इसमें क्या लगा सकते हैं, इसमें जो है ऑलरेडी यहाँ पे एनिमेशन लगे हुए हैं। तो दोस्तों इसमें अब आपको जब कभी भी एनिमेशन लगाना हो तो आप इसे सेलेक्ट करेंगे। तो दोस्तों अगर आपने एक बार एनिमेशन यहाँ से लगाया है तो दोस्तों सेकेंड टाइम जो आप इसमें एनिमेशन लगाएंगे वो आप ऐड एनिमेशन में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों आपको इसमें एनिमेशन लगाना है ताकि पहले वाला भी एनिमेशन रहे और बाद में जो हमने लगाया है ये भी रहे, ठीक है। और फिर दोस्तों आपको क्या करना है, इन सभी एनिमेशन को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं कि फिलहाल तो ये सभी ऑलरेडी सेलेक्ट किए हुए हैं और उसके बाद दोस्तों इन सभी ग्रीन एनिमेशन को हमें क्या करना है, सबसे ऊपर रख देना है, ठीक है। ये अपेयर एनिमेशन इसलिए लगाया है ताकि यहाँ पे जैसे स्लाइड प्ले हो, ठीक है, जैसे यहाँ पे मैं स्लाइड को प्ले करता हूँ तो देखिए यहाँ पे जो है टाइमर नहीं है, ठीक है। और जब मैं एंटर की प्रेस करूँगा तब जाकर के ये क्विज में आएगा और ये घूमना स्टार्ट करेगा। तो इसलिए दोस्तों इसमें हमने क्या किया, बाद में जो है अपेयर एनिमेशन लगा दिया, ठीक है। अब ये देखिए ये स्लाइड पे आ रहा है, अपना काम कर रहा है, बट ये वापस भी, वापस जो है ये चले भी जाना चाहिए, ये हाइड भी हो जाना चाहिए। तो हाइड करने के लिए, ठीक है, एनिमेशन में चीज़ों को हाइड करने के लिए इसमें और एनिमेशन ऐड करने होते हैं। तो वो कैसे करेंगे, तो हम लोग क्या करेंगे, इन सभी को एक साथ सेलेक्ट करेंगे क्योंकि सभी को हमें हाइड करना है, तो इन सभी को सेलेक्ट करेंगे। वापस से दोस्तों एनिमेशन में जाएंगे और वापस से दोस्तों ऐड एनिमेशन में जाएंगे, ठीक है, ऐड एनिमेशन में जाएंगे और यहाँ से दोस्तों इसमें डिसअपियर एनिमेशन अप्लाई कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पे ये देखिए माउस क्लिक है, यानी कि जब आप क्लिक करेंगे तब जा कर के ये हाइड होगा। अगर आप ऐसा चाहते हैं तो आप यहाँ से ऑन क्लिक ही रखें, लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये ऑटोमेटिक हो जाए। तो दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, स्टार्ट आफ्टर प्रीवियस कर देंगे, यानी कि ये जो है टाइमर प्ले होने के बाद ये ऑटोमेटिक हाइड हो जाना चाहिए, डिसअपियर हो जाना चाहिए। अपेयर का मतलब हो गया कि स्लाइड के ऊपर शो होना और डिसअपियर का मतलब हो गया स्लाइड से ये गायब हो जाना, ठीक है। और अपेयर में हमने रखा है पहला एनिमेशन ऑन क्लिक, मतलब जब हम माउस से क्लिक करें या एंटर की प्रेस करें तब जाकर के स्लाइड पे आना चाहिए, इसलिए यहाँ पे माउस क्लिक रखा है। अगर आप चाहते हैं कि क्विज में ये ऑटोमेटिक प्ले हो जाए तो दोस्तों इसमें भी आपको कर देना है आफ्टर प्रीवियस, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आपका ये जो है कंप्लीट टाइमर बन चुका है। अब आप इसे जो है क्विज वाले वीडियो में लगा सकते हैं, ठीक है। तो क्विज कैसे बनाते हैं और क्विज में इसे कैसे यूज करेंगे, कैसे लगाएंगे, ये सारी चीज़ें दोस्तों मैं ऑलरेडी सिखा चुका हूँ और नेक्स्ट वीडियो में भी मैं आपको सिखा दूंगा, ठीक है। तो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। आई होप कि आज की इस वीडियो में मैंने आपको जो भी चीज़ें बताया है, सिखाया है, समझाया है, आपको पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो, ये ट्यूटोरियल पसंद आया है तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर इस छोटे भाई का मनोबल बढ़ाएं। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं।